हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज की इस वीडियो में मैं ओप्पो के एक ऐसे फ्लैक्सी स्मार्टफोन के बारे में बात करने वाला हूं जो कि है Oppo Find X6 Pro। So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको Oppo Find X6 Pro के फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में बताने वाला हूं, उसके प्रोसेसर के बारे में बताने वाला हूं और मैं आपको Oppo Find X6 Pro का फुल रिव्यू देने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं Oppo Find X6 Pro की बॉडी के बारे में। तो गाइस, आपको इस स्मार्टफोन की थिकनेस 9.1 mm की देखने को मिलती है। और गाइस, इस फ़ोन का जो वेट है वो 216 ग्राम के आसपास है। तो गाइस, अब बात करते हैं Oppo Find X6 Pro के डिस्प्ले के बारे में। तो गाइस, आपको इसमें 6.82 इंचेस की एमोलेड टाइप डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसका PPI density 510 है। और गाइस, आपको इसमें डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिलता है, HDR10+ का सपोर्ट देखने को मिलता है। और बात करें इस फ़ोन के ब्राइटनेस की, तो गाइस इस फ़ोन की ब्राइटनेस 2500 पीक निट्स तक की है। और गाइस, अब चलते हैं इस फ़ोन के प्रोटेक्शन की तरफ। तो गाइस, आपको Oppo Find X6 Pro में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट देखने को मिलता है। और गाइस, आपको इसमें एक पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो अब चलते हैं इस फ़ोन के रिफ्रेश रेट की तरफ। तो गाइस, आपको इसमें 120 हर्टेज की रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है। सो गाइस, अब बात करते हैं Oppo Find X6 Pro के कैमरा सेटअप के बारे में। तो गाइस, आपको पीछे की साइड ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। और गाइस, आपको इसमें OIS भी देखने को मिलता है। बात करें प्राइमरी कैमरा की, तो गाइस इसका प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सेकेंडरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और टर्टियरी कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का है। तो गाइस, इसके तीनों कैमरे 50 मेगापिक्सल के हैं। और गाइस, आप इसके कैमरे से 4K की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, वो भी 30 FPS पे। और गाइस, इसका जो फ्रंट कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है। और गाइस, बात करें इस फ़ोन की टेक्निकल चीज़ों की, तो गाइस आपको इसमें Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 chipset देखने को मिलता है। और गाइस, आपको इसमें ऑक्टा कोर का प्रोसेसर देखने को मिलता है। और गाइस, बात करें इस फ़ोन के रैम की, तो आपको इसमें बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिलता है। सो गाइस, अब बात करते हैं Oppo Find X6 Pro की कनेक्टिविटी के बारे में। तो गाइस, आपको इसमें 5G के सारे बैंड देखने को मिलते हैं, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 देखने को मिलता है और आपको इसमें NFC भी देखने को मिलता है। और गाइस, आपको इसमें USB type C 3.1 देखने को मिलता है। और गाइस, आपको इसमें एक IR blaster देखने को मिलता है।
सो गाइस अब चलते हैं इसकी बैटरी की तरफ। तो गाइस आपको इसमें 5000 मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिलती है। बॉक्स के अंदर 100 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। और गाइस ये फ़ोन 50 वॉट वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करता है और 10 वॉट रिवर्स चार्जिंग को सपोर्ट भी करता है। और गाइस आपको इस स्मार्टफोन में भी 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलता है। और गाइस आपको इसमें out of the box Android 13 देखने को मिलता है। सो गाइस आज की इस वीडियो में मैंने आपको oppo find x6 pro के फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में बता दिया, उसके प्रोसेसर के बारे में बता दिया और मैंने आपको oppo find x6 pro का फुल रिव्यू भी दे दिया। और गाइस इस फ़ोन का जो प्राइस है वो वन लाख के आसपास है। अभी इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई है, कुछ टाइम बाद इसका प्राइस थोड़ा डाउन हो सकता है। और गाइस आपको इस प्राइस रेंज में काफ़ी ज़्यादा कुछ देखने को मिलता है। ये एक Flagship Killer स्मार्टफोन है और ये ओप्पो का सबसे पावरफुल स्मार्टफोन है। और गाइस आपको स्मार्टफोन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.